पर आज किसान दिवस है। यूपी की राजधानी लखनऊ के रवीन्द्रालय में राष्ट्रीय किसान अधिवेशन का आयोजन किया जा रहा है। इस अधिवेशन में देश के विभिन्न राज्यों के डेलीगेट्स आज भाग लेंगे और भावी रणनीति पर मंथन किया जाएगा। जहां पर गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने किसान दिवस से ठीक एक दिन पहले किसानों पर लगे सभी मुकदमों को हटाने का नोटिफिकेशन जारी किया है। यही नहीं, आरपीएफ ने भी सभी मुकदमों को खत्म कर दिया है। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि इस अधिवेशन में किसान सरकार के साथ जाती है या फिर यूप एमएसपी और दूसरे वह मुद्दे जिन्हें सरकार ने नहीं माना है के चलते किसी दूसरे आंदोलन को शुरू करने का ऐलान करती है। तो आपको बता दें कि किसान दिवस को लेकर राष्ट्रीय किसान अधिवेशन का आज आयोजन, जहां पर लखनऊ में, लखनऊ के रवीन्द्रालय में इस अधिवेशन का आयोजन किया जा रहा है। जहां पर आपको बता दें कि इस अधिवेशन में राज्य भर के डेलीगेट्स शामिल होंगे। तो किसान दिवस के एक दिन पहले नोटिफिकेशन भी जारी किया गया, जहां पर आज किसान दिवस और किसान दिवस से पहले ही कल सरकार के द्वारा जहां पर जितने भी मुकदमे किसानों पर लगे थे सभी को हटाने का निर्देश दिया गया है। वहीं पर आरपीएफ के द्वारा भी ये सभी जो जो दंड लगाए गए थे या फिर ये सभी जो केस दायर किए गए थे सभी को हटा दिया गया है। तो किसान दिवस के एक दिन पहले इस नोटिफिकेशन जारी करने को लेकर और साथ ही किसानों से जुड़े अन्य मुद्दों पर भी आज इस पर चर्चा हो सकती है, जिसको लेकर आज लखनऊ में अधिवेशन का आयोजन किया गया है। आज किसान दिवस है और किसान दिवस के मौके पर इस अधिवेशन का आयोजन, सरकार ने किसान दिवस के एक दिन पहले किसानों के लिए नोटिफिकेशन भी जारी किया। इस पर हमारे साथ पॉलिटिकल एडिटर शबी हैदर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शबी जी, जो किसान, आज किसान दिवस भी है और किसान दिवस को लेकर कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया है, जहां पर लखनऊ में अधिवेशन का, उसको लेकर किस प्रकार से तैयारी देखने को मिल रही? अधिवेशन का उसको लेकर किस प्रकार से तैयारी देखने को मिल रही?
बिल्कुल स्वाति, देखो मैं रवीन्द्रालय में हूँ। चारबाग लखनऊ की राजधानी लखनऊ की प्रदेश, Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ के चारबाग स्थित ये रवीन्द्रालय में आज एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। पूरे देश के किसान जो हैं आज यहाँ पर एकत्रित होने वाले हैं। राष्ट्रीय किसान मंच के बैनर तले इस कार्यक्रम का आयोजन होगा। शेखर दीक्षित जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, आपके जो Uttar Pradesh के प्रभारी हैं संजय सिंह जी, वो मुख्य। साफ तौर पर देखिए किस तरीके का बदलाव देखने को मिल रहा है। मेरे साथ बहुत सारे लोग हैं, युवा हैं, ये सभी लोग किसान मंच से जुड़े हैं। अभी तक हमें ऐसा लगता था कि अगर हम किसान की बात कर रहे हैं तो हमारे सर पर जो है वो साफा होगा, हम धोती पहने होंगे और एक जो है वो एक एक गांव और एक इस तरीके का एक जो है वो तस्वीर जो है सामने आती थी। लेकिन यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे कॉरपोरेट जो जिस तरीके से जो मूवमेंट होता है, जिस तरीके से वो सारी चीज़ें होती हैं, तो उस तरीके के लोग हैं। हालांकि कार्यक्रम अभी शुरू नहीं हुआ है, लोगों ने आना शुरू कर दिया है, बस अब से थोड़ी देर में कार्यक्रम शुरू होगा। मेरे साथ राष्ट्रीय किसान मंच के कुछ सदस्य जुड़े हुए हैं, मैं उनसे बात करूंगा और जानने की कोशिश करूंगा कि राष्ट्रीय किसान दिवस पर आज ये किस तरीके का कार्यक्रम है, इसके बारे में बताइए थोड़ा सा।
देखिए, राष्ट्रीय किसान मंच का जो आज अधिवेशन है ये हर वर्ष होता है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी मनाया जा रहा है। और आज के हमारे मुख्य अतिथि आम आदमी पार्टी से संजय सिंह जो सांसद हैं वो आ रहे हैं और इसकी जो अध्यक्षता कर रहे हैं वो राष्ट्रीय किसान मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंडित शेखर दीक्षित जी कर रहे हैं। और आज का जो हमारा ये अधिवेशन है इसमें किसानों से रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं उनके, या जो भी चीज़ें उनकी अभी तक नहीं हो पाई हैं या जो उनके जो मुद्दे रह गए हैं उनको जनता के सामने लाया जाएगा, मीडिया के सामने लाया जाएगा, उस उन विषयों पर चर्चा होगी और जो किसानों को उनका हक नहीं मिल पाया उनको उस, उनके हक दिलाने के लिए आज प्रयास किया गया है इस अधिवेशन में।
कैसे कह सकते हैं कि आप हक नहीं दिया गया? केंद्र सरकार ने जो मुकदमे थे उनको वापस लिया है, एमएसपी का जो है रेट वो बढ़ाया है, किसानों की आय को बढ़ाने के लिए सरकार लगातार प्रतिबद्ध है और किसान का जो जो एक कह सकते हैं जो इंश्योरेंस होता है, फसल बीमा इंश्योरेंस है, ऐसे बहुत सारी योजनाएं हैं किसानों को, जो बेनिफिशरी स्कीम्स हैं केंद्र सरकार की, वो बहुत अच्छी तादाद में काम कर रही हैं और मुझे ऐसा लगता है कि शायद उन योजनाओं का ही ये कारण है जिसकी वजह से आज जो है वो किसानों का तकदीर जो है बदल रही है।
देखिए, इंटरनली रूप पे जब हमारे माननीय जो अध्यक्ष जी हैं पंडित शेखर दीक्षित जी गांव-गांव घूम रहे हैं, अभी भी उन्होंने उनकी रैलियां चल रही हैं, तो उन्होंने जो मुद्दे देखे हैं वो अभी आपके सामने भी लेकर के आएंगे और संजय सिंह जी भी आ रहे हैं तो वो आपके सामने सारे मुद्दे आएंगे, डिस्क्लोज होंगे, क्योंकि उन्होंने जन जन के पास जा कर के उनकी समस्याओं को सुना है, एक एक गाँव गाँव के घर घर में जा कर के उनकी समस्याओं को सुना है, तो बहुत सारे मुद्दे अभी ऐसे भी बाकी रह गए हैं जिन पर काम होना बाकी है।
कुछ मुद्दे आप ऐसा कुछ उस पर प्रकाश डाल सकते हैं, बता सकते हैं?
देखिए, ये, ये हमारे अध्यक्ष जी बताएंगे और आज, आज हमारे जो आम आदमी पार्टी के हमारे संजय सिंह जी हैं वो उनको डिस्क्लोज करेंगे।
तो कह सकते हैं कि एक नई रणनीति यहाँ पर आज राष्ट्रीय अधिवेशन में बनाई जाएगी सरकार को घेरने के लिए।
देखिए, बात सरकार को घेरने की नहीं है, बात यह है कि आ, आ, किस तरीके से हमारे मुद्दे और जो किसानों के मुद्दे हैं और जो उनके जो हाँ, हमारे पास जो किसान साथी आ रहे हैं अपने मुद्दे लेकर के, वो मंच पे खुद साझा करेंगे।
देखिए, ऐसा लगता है किसान जब सरकार है किसानों के पास जाती है, किसान दो कदम और पीछे हट जाते हैं, ऐसा लगता है, क्योंकि सरकार ने अगर सरकार की तरफ से जो बताया जा रहा है वो जो कार्य किए हैं, मुझे ऐसा लगता है कि कार्य कार्यों की प्रशंसा की जानी चाहिए।
नहीं, कार्यों की प्रशंसा की जानी है, कार्य किए गए हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे मुद्दे भी हैं जहां तक अभी सरकार नहीं पहुंच पाई है, तो उन्हीं मुद्दों को लेकर के, उन्हीं विषयों को लेकर के आज चर्चा होगी, बैठक होगी और सभी का संबोधन होगा और उस उन सारे मुद्दों को मीडिया के सामने और जन सामान्य के सामने लाया जाएगा।
ये राष्ट्रीय अधिवेशन है, आ, तो इसमें और कौन से राष्ट्रीय नेता आ रहे हैं?
बहुत सारे राष्ट्रीय नेता हैं जिनकी लिस्ट हमारे पास अभी आई है और वो अभी मीडिया के सामने भी आएगी।
बताया जा रहा है छत्तीसगढ़ से लोग आ रहे हैं, पश्चिम बंगाल से लोग आ रहे हैं, आप दिल्ली से है आ रहे हैं, Uttar Pradesh के सुदूर इलाकों से आ रहे हैं, हरियाणा और पंजाब के किसान भी आज के अधिवेशन में शिरकत लेने जा रहे हैं। तो क्या ये माना जाए कि ये एक बहुत बड़ा अधिवेशन है?
जी हाँ, हर हाँ जी, बहुत बड़ा अधिवेशन है और पूरे भारतवर्ष से हर जगह से अलग अलग जिलों से, अलग अलग शहरों से और अलग अलग प्रांत से लोग आ रहे हैं और अपने मुद्दे यहाँ पे रखेंगे अधिवेशन में।
बिल्कुल स्वाति, देखिए पूरे देश के लोग यहाँ पर किसान आज इकट्ठा होने जा रहे हैं और जैसा मैंने आपको बताया, जैसा मुझे दिख रहा है, जैसा K News देख रहा है कि निश्चित तौर के ऊपर जो ज़रूरत महसूस की जा रही है, आज जिस तरीके से बड़ी बड़ी कंपनियाँ देश में आ रही हैं, आज सीधे जो किसान की उपज है वो सीधे खेत से ख़रीदने का काम किया जा रहा है, कॉरपोरेट फार्मिंग की बात की जा रही है, अडानी और अंबानी जैसे जो बड़े ग्रुप हैं वो फार्मिंग सेक्टर में आकर काम करना चाह रहे हैं। तो निश्चित तौर पर किसान ने भी अपनी चाल बदली है, अपनी ढाल बदली है, अपने वस्त्र बदले हैं, अपनी मनोदशा बदली है, अपने विचार बदले हैं और आज किसान जो हैं रवीन्द्रालय में इकट्ठा होंगे और निश्चित तौर के ऊपर ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनको सरकार ने सॉल्व किया है। और आज आज जो किसान दिवस है, जिस तरीके से फादर्स डे, मदर्स डे होता है, उसी तरीके से आज फार्मर्स डे है। निश्चित तौर पर अन्नदाता का दिन है, आज का दिन बहुत बड़ा दिन है, आज का दिन सेलिब्रेट करने वाला दिन है। उन तमाम अन्नदाताओं को आज जो है वो हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए, विश करना चाहिए। जो अन्नदाता हमारा पेट भरने का काम करते हैं, जो अन्नदाता, भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो निश्चित तौर के ऊपर अन्नदाताओं को सलाम है। और आज अन्नदाता अपने नए जो बदली स्थितियां और परिस्थितियां हैं, जैसे जिस तरीके से देखिए अब अब ऑनलाइन बात हो रही है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात हो रही है, अब जो हवा का रुख है, जो फसल की बात होती है, जो बीज की जानकारी है और जो बहुत सारे जो उर्वरक जो हैं उनके बारे में सब कुछ जो है वो अब सिस्टम के तहत हो रहा है।
पर शमी जी शमी जी, जिस तरीके से, क्योंकि सुविधाएं तो बहुत दी जाती हैं सरकार की तरफ से, पर उसके बाद भी कहीं ना कहीं कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिनको लेकर नाराजगी शुरुआत से ही देखी जा रही है किसानों में, फिर चाहे वो एमएसपी का मुद्दा हो या अन्य मुद्दों, क्योंकि एमएसपी को लेकर शुरू से ही आंदोलन जारी है और अभी तक आंदोलन कहीं ना कहीं जारी देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं जो विरोध का असर एमएसपी को लेकर है वो खत्म होता नहीं दिख रहा है किसानों में।
व्हाट्सएप ग्रुप हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां सीधे। बिल्कुल देखिए, यहाँ पर किसान भी जो जो अभी तो किसान संगठन के लोग यहाँ पर थे, लेकिन मैं कैमरा अपने कैमरा पर्सन से गुजारिश करूँगा, निवेदन करूँगा कि वो दिखाने की कोशिश करें कि किसानों ने जो है वो यहाँ पर आना शुरू कर दिया है और यहाँ पर चाहे वो महिला किसान हो, चाहे वो पुरुष किसान हो, वो यहाँ पर आ रही हैं। स्वाति, जहाँ तक आपका मूल सवाल है समस्याओं का, तो निश्चित तौर के ऊपर सरकार भले जितने बड़े बड़े दावे करे, सरकार भले जितनी बड़ी बड़ी जो है वो बातें करे, लेकिन अन्नदाता आज भी परेशान है। उसको जिस उर्वरक की बात की, जिस यूरिया की बात की, वो यूरिया जो है मिलने में दिक्कतें, परेशानियों की लगातार पूरे प्रदेश से जो है वो खबरें आ रही हैं। तो हम कह सकते हैं कि देखिए अभी जो है वो किसानों की जो समस्याएं हैं वो भी हैं अपनी जगह पर, और कि सरकार ने भी उसके बीच को जो है वो फासले को कम किया है, लेकिन वो गैप किसान और सरकार का समस्याएं और सुविधाओं का जो गैप है वो ख़त्म हो गया है ऐसा नहीं कहा जा सकता। वो भले ही कम हुआ हो, भले ही सरकार जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ी है, किसान थोड़ा सा पीछे हटे हैं, लेकिन जो गैप है वो गैप अभी भी बरकरार है। किसानों का आना शुरू हो गया है, किसान यहाँ पर पहुँच रहे हैं, लेकिन अभी कार्यक्रम नहीं शुरू हुआ है। कार्यक्रम जब शुरू होगा तो निश्चित तौर पर हम बताने की K News के दर्शकों को कोशिश करेंगे कि आज किसान दिवस के मौके पर जो किसानों के लिए आम जनता क्या कर रही है, सरकारें क्या कर रही हैं, किसान खुद क्या कर रहा है, किसान कितना अवेयरनेस है। जहाँ तक हमने समस्याओं की बात की तो निश्चित तौर के ऊपर आज भी नहर से खेत तक जो पानी पहुँचाने की जो समस्या है वो जस की तस मुँह बाए खड़ी है। आज भी यूरिया महंगी मिल रही है, ऐसा किसानों की तरफ से कहा जाता है। आज भी जो असमय ओलावृष्टि है।
जी बिल्कुल शबी जी, जो समस्याएं हैं वो दावे जरूर किए जा रहे हैं, पर वो समस्याएं खत्म होती नहीं दिख रही है और नाराजगी कहीं ना कहीं अभी भी बरकरार है और शायद आज इस अधिवेशन के जरिए नाराजगी खत्म करने का सरकार का प्रयास सही साबित हो सकता है। जी शबी जी, ये अहम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने।